Hello everyone, welcome to Magnet Brains IIT JEE and NEET channel. मैं अभिषेक कुमार। Magnet Brains अकेला एक ऐसा प्लेटफॉर्म जो कंप्लीट एनसीईआरटी बुक, एनसीईआरटी एग्जाम्पलर और बेस्ट पब्लिशर्स की बुक आपको कंप्लीट थ्योरी और सॉल्यूशंस के साथ प्रोवाइड करते हैं। इसी के साथ में अकेला एक ऐसा प्लेटफॉर्म जो आपको यहाँ पे तैयारी करवा रहा है फाउंडेशन कोर्स की, मतलब जो चैनल आप वॉच कर रहे हैं ये है magnet brains IIT JEE NEET channel, जहां पे आपको तैयारी करवाई जा रही है हंड्रेड परसेंट फ्री एजुकेशन के साथ आईआईटी जेईई और NEET दोनों की। चलिए शुरुआत करते हैं इस वीडियो की। तो इस वीडियो में हम लोग कवर अप कर रहे हैं Compound Interest की डीपीपी। तो आप देख रहे हैं यहाँ पे Compound Interest का daily practice solutions, problem solutions. आपसे उम्मीद करता हूं कि आपने इसकी कंप्लीट थ्योरी बहुत अच्छे से पढ़ ली होगी और उसी पे जब आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गए होंगे तो वहाँ से आपने डीपीपी टेन क्वेश्चंस की डाउनलोड की होगी जिसको आपने खुद से सॉल्व किया होगा। अगर ऐसा नहीं किया है तो पहले क्वेश्चंस को खुद से सॉल्व करिए, उसी के बाद में सॉल्यूशन वीडियो अगर आप वॉच करते हैं तो आपको बहुत अच्छे समझ आएगी। और अगर आप डायरेक्टली सॉल्यूशन वीडियो पे आ गए हैं तो जैसे ही अभी क्वेश्चन आपके सामने आएगा तो वीडियो को आप कर दे पॉज और आप पहले खुद से सॉल्व करें, फिर आप उसका सॉल्यूशन पार्ट देखें। क्लियर है? तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो यहाँ पर आपको एक चीज़ मैं और बता दूं कि magnet brains की टीम के साथ जब आप जुड़ते हैं, मतलब magnet brains IIT JEE NEET channel से जब आप जुड़ते हैं तो यहाँ पे आपको हर चैप्टर के छोटे-छोटे जो भी टॉपिक्स हैं उनका एक डिटेल एक्सप्लेनेशन दिया जाता है। हर एक्सप्लेनेशन के साथ आपको डीपीपीज प्रोवाइड की जाती हैं और डीपीपीज के बाद आपको प्रैक्टिस शीट्स पूरे चैप्टर की यहाँ पे 500 प्लस क्वेश्चंस आपको अवेलेबल कराई जाती हैं जिनको आप खुद से सॉल्व करते हैं और फिर उनके सॉल्यूशन वीडियोस भी आपको यहाँ पे अवेलेबल हैं। तो इतना आसान है magnet brains के प्लेटफॉर्म पे सब कुछ पाना, वो भी हंड्रेड परसेंट फ्री एजुकेशन के साथ। वीकली टेस्ट आपको अवेलेबल है, मंथली टेस्ट आपको अवेलेबल है। इसी के साथ में अगर आप एक्स्ट्रा वीडियोस एजुकेशनल चाहते हैं तो वो भी आपको इस चैनल पे ईजिली अवेलेबल है। नोटिफिकेशन पाने के लिए आप यूट्यूब चैनल को जल्दी से यहाँ पे सब्सक्राइब कर लीजिए, जिसकी कोई भी फीस आपको पे नहीं करनी है, कोई सब्सक्रिप्शन फीस नहीं, कोई कूपन कोड अप्लाई नहीं करना, हंड्रेड परसेंट फ्री एजुकेशन। तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो पहला सवाल इस शीट में जो आप लोगों ने सॉल्व किया वो कुछ इस प्रकार से था। सवाल ये है कि Shailesh lend some sum of rupees six thousand to Kalyan. Shailesh lends का मतलब है कि शैलेश दे रहा है पैसा। शैलेश पैसा किसको दे रहा है? शैलेश कल्याण को अमाउंट पे कर रहा है। तो शैलेश ने कल्याण को पैसा दिया, मतलब कल्याण यहाँ पे बोरोवर है और शैलेश जो है वो लेंडर है, क्योंकि ये पैसा दे रहा है, ठीक है, और कल्याण की ज़रूरत के समय दे रहा है। तो जो प्रिंसिपल अमाउंट दिया उसके बारे में यहाँ बात हो रही है। प्रिंसिपल अमाउंट यहाँ पे इन्होंने दिया है सिक्स थाउजेंड रुपीज़।
Clear? At the rate of ten percent, तो दोनों के बीच में जो रेट डिसाइड हुआ है रिटर्न करने का वो टेन परसेंट पर एनम के हिसाब से हुआ है। और वर्ड कंपाउंडेड एनुअली देखो यूज हुआ, कंपाउंडेड एनुअली यूज हुआ, तो फॉर्मूला एनुअली देखकर आ जाना चाहिए। कंपाउंडेड मतलब कंपाउंडेड का फॉर्मूला लगाना है। Clear? Find the amount at the end of two years. आपको अमाउंट फाइंड करना है, टाइम आपको दिया हुआ है दो साल, तो टू इयर्स के बाद कितना पैसा कल्याण वापस करेगा शैलेश को, ये आपको फाइंड करना है। तो आपको अमाउंट फाइंड करना है और अमाउंट कैलकुलेट करने के लिए क्योंकि यहाँ पे कंपाउंडेड एनुअली बोला है तो principal one plus R upon hundred whole raise to the power of time T, इस फॉर्मूले का हम यूज करेंगे। डन है। और इसमें जब ये वैल्यूज को मैं सब्सटीट्यूट करता हूं तो मेरा देखिए अमाउंट आ जाएगा, प्रिंसिपल मतलब six thousand, one plus R upon hundred, R की वैल्यू यहाँ पे दी है टेन, तो टेन बाय हंड्रेड, क्लियर, और whole raise to the power of two, क्योंकि टाइम हमें टू दिया था। क्लियर? बस इतना सा आसान सा सवाल है, इसको हम सॉल्व कर लेते हैं। देखिए six thousand multiplied with one plus one by ten का स्क्वायर और वन प्लस वन बाई टेन का मतलब है इलेवन बाई टेन, इसका मतलब सिक्स थाउजेंड मल्टीप्लाई हो रहा है eleven by ten multiplied with eleven by ten के साथ। इलेवन बाई टेन आएगा, इसका एलसीएम लेंगे तो इलेवन बाई टेन का स्क्वायर है, मतलब दो बार इलेवन बाई टेन को आपको मल्टीप्लाई करना है। सॉल्व कर दीजिए, ये दो जीरो से ये दो जीरो कट गए, सिक्सटी मल्टीप्लाई हो रहा है किसके साथ, तो सिक्सटी मल्टीप्लाई हो रहा है यहाँ पर वन ट्वेंटी वन के साथ। Eleven multiplied with eleven is one twenty one. इन दोनों को अगर मैं सॉल्व करूंगा तो six one time six, six two times is twelve, तो six two times is twelve, twelve का two carry one seven, seven two six zero, मतलब सात हजार दो सौ साठ रुपये ये वापस करेगा एज एन अमाउंट। कौन वापस करेगा? तो शैलेश ने पैसा दिया है, शैलेश को जो पैसा रिटर्न मिलेगा किससे, कल्याण से, वो मिलेगा सात हजार दो सौ साठ रुपये। क्लियर? बस हमें अमाउंट निकालने को बोला था, वो हमने अमाउंट निकाल दिया। अगर हमसे पूछा जाता कि कल्याण ने कितना इंटरेस्ट पे किया, तो इस केस में हम जो फॉर्मूला यूज करते हैं वो है आपका, यहाँ पे हमें बेसिकली अगर इंटरेस्ट पूछा जाता तो अमाउंट माइनस प्रिंसिपल कर देते, दैट मीन्स सेवन थाउजेंड टू हंड्रेड सिक्सटी में से आप माइनस कर देते सिक्स थाउजेंड को, तो ये आपके पास आता one thousand two hundred sixty rupees जो एज एन इंटरेस्ट कल्याण ने फायदा, मतलब इतना अमाउंट एक्स्ट्रा पे किया है 6000 के ऊपर। 6000 तो रिटर्न किया, प्रिंसिपल तो रिटर्न किया है, उसी के साथ में उसने इंटरेस्ट भी लगा के पे किया, तो इंटरेस्ट उसने पे किया है 1260। ये था क्वेश्चन नंबर वन। मैं कहूँगा कॉम्पिटिटिव लेवल पे इतने छोटे लेवल के जो सवाल हैं ये बहुत कम देखने को मिलते हैं, क्लियर, लेकिन हाँ इंपॉर्टेंट रहते हैं। तो वैरायटी सॉल्व करवा रहा हूँ यहाँ पे। पहला क्वेश्चन के बाद ये सेकंड क्वेश्चन आप पिक करिए। सेकंड क्वेश्चन में हम बात जब बात करेंगे तो यहाँ पे दिया हमें Shrikant borrowed a sum of rupees twelve thousand. Shrikant ने कितना बोरो किया, तो श्रीकांत ने जो बोरो किया है वो है अमाउंट ट्वेल्व थाउजेंड, मतलब उसने एक प्रिंसिपल अमाउंट लिया है, तो प्रिंसिपल लिया है, अमाउंट नहीं बोलेंगे प्रिंसिपल बोलेंगे। प्रिंसिपल कितना लिया, रुपीज ट्वेल्व थाउजेंड, बारह हजार रुपये लिए। किससे लिए? किसी फाइनेंस कंपनी से लिए। रेट उसको जो चार्ज किया जा रहा है वो है ट्वेंटी परसेंट पर एनम, हर साल का बीस परसेंट। अंडर किस तरीके से चार्ज किया जाता है, simple interest है कि compound interest है? तो compound interest है। अब compound interest कैसा वाला है, हाफ ईयरली है, क्वार्टरली है या एनुअली है? तो यहां पे बोला है compounded annually. Find the amount, आपको अमाउंट फाइंड करना है, आपको ए फाइंड करना है एंड आपको इंटरेस्ट भी फाउंड करना है। Compound interest, इंटरेस्ट कितना निकाला, तो आपको इंटरेस्ट भी कैलकुलेट करना है, मतलब आपको सीआई कैलकुलेट करना है for a period of two years. Time आपको दिया हुआ है दो साल। तो देखिए ये दो पार्ट आपको फाइंड करने हैं, बाकी पूरी चीज आपको गिवन है। ये दो चीजें और ये चीज आपको गिवन पार्ट में बोली है। क्लियर है? ये भी गिवन है, ये भी गिवन है। चलिए, हमें पता है जब भी कंपाउंडेड एनुअली वाली बात होती है, जब भी कंपाउंडेड एनुअली बोला तो एनुअली के समय हम लोग करते हैं यहां पर अमाउंट फाइंड, और अमाउंट का फॉर्मूला होता है principal one plus R upon hundred whole raise to the power of time. Amount अगर आ जाता है तो अमाउंट के बाद हम सी आई फाउंड करेंगे। क्लियर? तो इस फॉर्मूले को अगर मैं यूज करता हूं तो अमाउंट देखिए मेरा आएगा बारह हजार रुपये लिए। Clear? One plus R upon hundred, बीस परसेंट के हिसाब से, और टाइम, टाइम इन्होंने बोला है कितना, तो टाइम बोला है दो साल के लिए। ये रहा दो साल। इसको सॉल्व कर लेते हैं तो ये आएगा ट्वेल्व थाउजेंड मल्टीप्लाइड विथ जीरो से जीरो गया, टू से टेन गया, तो one plus one by five आएगा। One plus one by five whole raise to the power of two. Clear? और इसको सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा twelve thousand multiplied with six by five, six by five multiplied with six by five. और देखिए फाइव से ये ट्वेल्व थाउजेंड गए तो five two times is ten, five two times is ten, बचा twenty, five four times is twenty and दो जीरो। अगेन फाइव से डिडक्ट होगा ये वैल्यू, तो फाइव फोर टाइम्स इज ट्वेंटी, बचा forty, five eight times is forty and zero, चार सौ अस्सी multiplied with six into six is thirty six, और ये आपकी वैल्यू फाइंड हो जाएगी। क्लियर? इसको हम रफ वर्क में अगर यहाँ कर लेते हैं तो 48 में मैं 36 को मल्टीप्लाई करूंगा। देखिए 480 था, जीरो को छोड़ दो, लास्ट के जो जीरोस होते हैं उनको छोड़ दो, आगे की जो वैल्यूज हैं उनको मल्टीप्लाई कर दो। तो 6 into eight is forty eight, six into four is twenty four, twenty eight, cross three into eight is twenty four, two and three into four is twelve and ये आएगा two fourteen, eight, nine ten eleven twelve, twelve का टू कैरी वन, फाइव सिक्स सेवन, तो ये आएगा one seven two eight, one seven two eight zero. Clear? जो जीरो आपने छोड़ा था वो जीरो आप बाद में लगा दीजिए। तो आप सत्रह हजार दो सौ अस्सी रुपये कौन फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट को रिटर्न करोगे अगर आप बारह हजार ले रहे हो, मतलब आप, मतलब यहाँ पे श्रीकांत की अगर मैं बात कर रहा हूँ, श्रीकांत अगर बारह हजार रुपये ले रहा है तो उसको रिटर्न जो पैसा करना है वो करना है उसको सत्रह हजार दो सौ अस्सी रुपये। ये आपका अमाउंट निकल के आ गया। डन है। जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताइए, ये मैं डाल देता हूँ वाइट बॉक्स के अंदर, तो ये मेरा जवाब है। डन। चलिए अब मुझसे यहाँ पे इन्होंने पूछा था कि भाई आप बताइए Compound Interest कितना पे किया, तो Compound Interest कितना पे किया। अब Compound Interest पे करना है मतलब सीआई फाउंड करना है, और सीआई निकालने के लिए अमाउंट माइनस प्रिंसिपल, अमाउंट की वैल्यू हमेशा बड़ी होती है, प्रिंसिपल की वैल्यू हमेशा छोटी होगी। तो अमाउंट हमने पे किया है सत्रह हजार दो सौ अस्सी और लिया कितना था तो बारह हजार रुपये लिया था। एक्स्ट्रा कितना पे करा, तो एक्स्ट्रा कितना पे करा तो दो सौ अस्सी रुपये एक तो एक्स्ट्रा पे किए टू एट्टी रुपीज़, और सेवन में से टू गए तो ये बचा फाइव, पाँच हज़ार दो सौ अस्सी रुपये हमने एक्स्ट्रा पे किए हैं। ये आएगा rupees five thousand two hundred eighty rupees. ये हमारा Compound Interest कैलकुलेट होकर आ गया। क्लियर है? तो ये और ये आपके दो जवाब हो गए हैं। इतना आसान था आपका क्वेश्चन नंबर टू। थोड़ा सा बस यहाँ पे कैलकुलेशन पे आपको ध्यान देना पड़ेगा, वहीं पे मिस्टेक होने की चांसेस होते हैं। क्लियर? क्वेश्चन नंबर टू के बाद हम मूव करते हैं थर्ड क्वेश्चन की तरफ। तो थर्ड क्वेश्चन देखते हैं। A person borrowed a sum of rupees eight thousand. कोई बंदा है उसने प्रिंसिपल लिया, बोरो का मतलब प्रिंसिपल, प्रिंसिपल लिया है आठ हजार रुपए का, जरूरत के समय पैसा आठ हजार रुपये उसको मिल गया। रेट वापस करने का जो डिसाइड हुआ है वो टेन परसेंट इंटरेस्ट के साथ वापस करना है, टेन परसेंट पर एनम हर साल का टेन परसेंट कैलकुलेट होगा। कंपाउंडेड सेमी एनुअली, अब देखो ये वर्ड दिया है कंपाउंडेड सेमी एनुअली, सेमी मतलब एनुअल का हाफ, मतलब सिक्स मंथ। तो यहाँ पे जब भी सिक्स मंथ वाला आता है मतलब हाफ ईयरली की बात हो रही है, तो यहाँ पे ये जो वर्ड है कंपाउंडेड, इसको मैं लिख लेता हूँ, कंपाउंडेड सेमी एनुअली का मतलब, सेमी एनुअली का मतलब, सेमी एनुअली का मतलब है कंपाउंडेड हाफ ईयरली। तो ये आपको समझाने के लिए मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ, कंपाउंडेड हाफ ईयरली वाला फॉर्मूला हम यूज करेंगे। क्लियर है? और कंपाउंडेड हाफ ईयरली मतलब छः महीने का एक साल, तो मतलब एक साल एक्चुअली यहाँ दो साल के बराबर होगा। तो जब भी कंपाउंडेड हाफ ईयरली या सेमी एनुअली वर्ड बोले तो यहाँ पे हम लोग बेसिकली फॉर्मूले में एक छोटे से चेंजेस करते हैं। अमाउंट जो होगा वो होगा principal one plus R upon hundred नहीं two hundred whole raise to the power of two times T, twice, twice calculate करते हैं, टाइम का दो गुना कर देते हैं। क्लियर है? Two times. Find the amount and the compound interest for the period of one year. तो टाइम देखो, आपको टाइम बोला है एक साल का कैलकुलेट करो, वन ईयर। क्लियर? चलिए कैलकुलेट कर लेते हैं। तो यहां पर हम लोग पेन का कलर चेंज कर लेते हैं। अमाउंट कितना आएगा, तो लिए हैं आठ हजार रुपये, ठीक है, वन प्लस रेट परसेंट है ten by two hundred, okay, whole raise to the power of two multiplied with one, time जो है वो वन है, बस इसको सॉल्व कर लीजिए, आपका अमाउंट निकल के आ जाएगा। तो फाइनली अमाउंट निकल के आएगा एट थाउजेंड मल्टीप्लाइड विथ जीरो से जीरो गया तो ये आया twenty one by twenty, clear, whole raise to the power of two, clear. अब देखिएगा whole raise to the power of two का मतलब है अमाउंट यहाँ पे आएगा eight thousand multiplied with twenty one by twenty multiplied with twenty one by twenty, और दो जीरो से ये दो जीरो कट जाएंगे, clear, two into two four, four into two is eight, तो यहाँ पे ये आएगा ट्वेंटी, क्लियर। टू से काट रहा हूं मैं, two into two is four, four into twenty is eighty, तो यहाँ पे twenty multiplied with twenty one into twenty one, तो अमाउंट हमारा निकल आएगा, मतलब ट्वेंटी मल्टीप्लाई होगा ट्वेंटी वन के स्क्वायर से, और ट्वेंटी वन का अगर मैं स्क्वायर देखूं तो ये आपका होता है फोर फोर्टी वन, क्लियर है। तो फोर फोर्टी वन से आप ट्वेंटी को मल्टीप्लाई कर दीजिए, अमाउंट हमारा निकल के आ जाएगा एट एट्टी टू और ये वाला एक zero, two into four forty one is eight eighty two. तो हम लोग जो अमाउंट रिटर्न करेंगे, किसी पर्सन ने अगर लोन लिया है, कितने का लोन लिया है, आठ हजार का, रिटर्न कितना कर रहा है, आठ हजार आठ सौ अस्सी रुपये रिटर्न कर रहा है। इसका मतलब वो कितना इंटरेस्ट पे कर रहा है वो सीआई भी हमें कैलकुलेट करना है। तो यहाँ पे आप सीआई को भी कैलकुलेट कर लीजिए। सीआई का फॉर्मूला होता है amount minus principal, that means eight eight thousand eight hundred twenty minus eight thousand, और ये आ जाएगा रुपीस एट ट्वेंटी, आठ सौ बीस रुपये एज एन इंटरेस्ट के रूप में वो एक्स्ट्रा पे कर रहा है। क्लियर है? तो आठ सौ अस्सी रुपये इंटरेस्ट दिया, आठ हजार रुपये प्रिंसिपल वापस किया। क्लियर? टोटल जो अमाउंट वापस किया है वो है एट थाउजेंड एट हंड्रेड ट्वेंटी। ये था क्वेश्चन को करने का तरीका। क्लियर? चलिए मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्थ की तरफ। टोटल दस क्वेश्चन है, तीन क्वेश्चन हम लोग यहाँ तक कर चुके हैं। छोटी वीडियो है, वीडियो को पूरा लास्ट तक आप वॉच करिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्थ देखिएगा। A borrowed a sum, A borrowed a sum of rupees four thousand from B. A ने बोरो किए हैं फोर थाउजेंड रुपीज, किससे? फ्रॉम B। तो B लेंडर है और A borrower है। At the rate of ten percent. तो प्रिंसिपल हमें कितना दिया है, जो अमाउंट बोरो किया है वो प्रिंसिपल है, जो पैसा लिया है, जो पैसा बोरो किया है वो प्रिंसिपल है, और वो है चार हजार रुपये। क्लियर? अब at the rate of ten percent, rate कितना है, तो रेट डिसाइड हुआ है रिटर्न करने का ten percent per annum. Clear? Under simple interest. अच्छा, यहां पे simple interest की बात बोली है। Immediately A gave this money to C. A ने बोरो किया और ए ने उठा के यही पैसा सी को दे दिया। तो ये जो हमें डाटा गिवन है, ये ए ने लिया पैसा बी से, डन, और ए ने पैसा दिया। अब ए लेंडर है और सी जो है वो बोरोवर है। क्लियर है? तो immediately A gave this money, कौन सी मनी है, जो चार हजार लिया था ये पूरे का पूरा इसने सी को दे दिया। At the same rate under compound interest, compounded quarterly. यहां पे बिजनेस दिमाग लगाया, इसने बोला यही प्रिंसिपल जो कि रुपीस फोर थाउजेंड है मैं सी को दे रहा थन, और रेट जो मैं लूंगा वो रेट आपका होगा सेम रेट पे दिया है। Immediately A give this money to C at the same rate, तो रेट भी टेन परसेंट दिया है पर एनम के हिसाब से। बट यहाँ पे जो मैं इंटरेस्ट लूंगा, मतलब ए ऐसा बोल रहा है कि ए सी से जो इंटरेस्ट लेगा वो कंपाउंडेड, कंपाउंडेड क्वार्टरली होगा। कंपाउंडेड वर्ड देखिएगा, कंपाउंडेड क्वार्टरली, ठीक है, ऐसा इसने बोला। Find the profit of A in doing so after six month. अगर ये पैसा छह महीने के लिए ऐसा होता है, इसने भी छह महीने के लिए लिया, आगे दिया छह महीने के लिए, सिक्स मंथ का हमें टाइम दिया है, टाइम हमें दिया है सिक्स मंथ। अब देखो, मैंने जब simple interest पढ़ाया था और Compound Interest की थ्योरी में भी आपको ये मैंने बीच में बताया है कि जब भी टाइम कैलकुलेट होगा, मतलब जब भी टाइम लिया जाएगा वो हमेशा ईयरली पर एनम के हिसाब से लिया जाएगा। मंथ की बात हुई है, चेंज करिए इस मंथ के फिगर को ईयर के अंदर। तो आपको ये चीज पता है कि एक साल में बारह महीने होते हैं, क्लियर? और जो हर महीना है, एवरी मंथ मतलब one month is equals to one by twelve year. Clear है? इसका मतलब सिक्स मंथ जो है ये बराबर होंगे one by twelve multiplied with six year के। क्लियर? और सिक्स इंटू टू इज ट्वेल्व मतलब वन बाय टू ईयर। यहां पे इस डाटा को हम लोग यूज करेंगे। सिक्स मंथ का मतलब है one by two year. Clear है? तो ये हमें बोला गया। अब आप बताइए, अगर ए ने सी के साथ ऐसा किया तो कितना इंटरेस्ट मिला, मतलब कितना अमाउंट मिला। एक काम करिए, आप अमाउंट कैलकुलेट करो। अब उस अमाउंट में एक प्रिंसिपल छुपा होगा, वो प्रिंसिपल वो simple interest के हिसाब से बी को वापस करेगा। तो यहाँ पे प्रॉफिट पार्ट कैसे निकलेगा? प्रॉफिट निकलेगा जो ए को अमाउंट मिला होगा, क्लियर है, और जो वो रिटर्न करेगा बी को, तो उसमें से जो बचेगा, ठीक है, वो पैसा ए का प्रॉफिट होगा। ये चीज आपको कैलकुलेट करनी है। देखिए मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ यहाँ पे, इसको हम कर देते हैं क्लियर। ये सिर्फ एक छोटा सा कन्वर्जन मैंने सिखाया। महीने कितने भी हो सकते थे, आठ महीना हो सकता था, नौ महीना हो सकता था, दो महीने हो सकते थे, डेज में हो सकता था। तो एक अलग वैरायटी है, अच्छा क्वेश्चन है। Compound interest भी पढ़ा है आपने, simple interest भी पढ़ा है। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन को कैसे अप्लाई करना है वो मैं आपको compound interest की डीपीपी में बता रहा हूँ। डन। चलिए देखिएगा, अगर ए ने पैसा लिया बी से simple interest के हिसाब से, तो सबसे पहले तो हम simple interest कैलकुलेट करेंगे। Simple interest कैलकुलेट करते हैं, डन। और simple interest हम कैलकुलेट कर रहे हैं जो पैसा ए ने लिया है बी से, ये वाला मैं आपको पहले करके दिखा रहा हूँ, ठीक है। तो एक्चुअली ए कितना रिटर्न करने वाला है बी को, तो यहाँ पे देखिए simple interest का जो फॉर्मूला होता है वो होता है principal multiplied with rate multiplied with time upon hundred. Clear है? तो यहाँ पे हमारा जो simple interest निकल के आएगा, इसने लिए हैं चार हजार रुपये दस परसेंट के हिसाब से, टाइम इसने यूज किया है छः महीने, तो वन बाई टू ईयर लिख दिया अपॉन हंड्रेड, यही होगा। दो जीरो से ये दो जीरो गए तो ये आपका आएगा चार सौ, और चार सौ divided by two will give you two hundred. Clear? ये आपका simple interest आएगा रुपीज में, two hundred rupees simple interest आया। दैट मीन्स जब ए रिटर्न करेगा, A return rupees four thousand two hundred to B, क्लियर है? तो ये चीज तो हमने कैलकुलेट की कि ए को कितना पैसा वापस करना है छह महीने के बाद। अभी ए ने क्या किया है, ए ने उठा के पैसा दे दिया है। किसको दे दिया है? तो पहले तो हम इसको हाईलाइट कर लेते हैं। किसको? ये जो बॉक्स है दो सौ रुपये जो उसने एक्स्ट्रा देने हैं अभी, ठीक है, इसकी बात हम बाद में करेंगे, अब थोड़ा सा यहाँ रुक जाते हैं। अब हम आ जाते हैं कंपाउंडेड वर्ड पे। तो एक वर्ड हमें दिया है कंपाउंडेड, कैसा बोला कंपाउंडेड? क्वांटे कंपाउंडेड क्वार्टरली। अब कंपाउंडेड क्वार्टरली का मतलब है amount is equals to principal one plus R by four hundred whole raise to the power of four T. ये कंपाउंडेड क्वार्टरली का मतलब होता है। अब यहां से हम जब अमाउंट कैलकुलेट करेंगे तो कितना लिए, कितना दिया है ए ने सी को दिया है चार हजार रुपए, तो four thousand clear multiplied with one plus ten percent के हिसाब से ten by four hundred whole raise to the power of four multiplied with one by two. Four T का मतलब है टी ईयर्स में होगा, तो four multiplied with one by two will give you two, तो यहाँ पे पावर में आएगा टू। आपको ये समझ आना चाहिए मैंने यहाँ टू क्यों लिखा है, तो यहाँ पे मैं इसको सिर्फ टू लिख देता हूँ। क्लियर है? मैंने ये चीज़ आपको लिख के समझा दी कि यहाँ पे टू कैसे आया, तो यहाँ पे टू आना चाहिए पावर में। क्लियर? अब इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो अमाउंट हमारा निकल के आएगा four thousand, four thousand multiplied with zero से जीरो गया, वन बाय फोर्टी आया। वन बाय फोर्टी का मतलब है यहाँ पे one by forty, one plus one by forty का मतलब है फोर्टी वन बाय फोर्टी, तो multiplied with forty one by forty का स्क्वायर, फोर्टी वन बाय फोर्टी को दो बार मल्टीप्लाई कर देते हैं। क्लियर? जीरो से जीरो कट जाएगा, देखिए जीरो से जीरो कट गया और एक फोर से फोर्टी कटा तो यहाँ पे आया टेन। क्लियर? और यहाँ पर आप अमाउंट कैलकुलेट करिए तो ये आएगा forty one multiplied with forty one multiplied with ten upon four. एक ब्लैंक शीट में इस वैल्यू को मैं लिख लेता हूँ। चलिए तो अमाउंट ब्लैंक शीट ले लेते हैं। यहाँ पे देखिएगा अमाउंट 41 का square multiplied with ten upon four आया था, यही आया था, पीछे चल के देख लेते हैं। 41 का स्क्वायर इंटू टेन बाय फोर, यही था। 41 का स्क्वायर कितना होता है, तो देखिए 41 का जब आप स्क्वायर करेंगे तो ये 41 आएगा, क्रॉस ये आएगा आपका 1681। क्लियर? और यहां पे मैं लिख देता हूं 1681 मल्टीप्लाइड विथ अपॉन टू, तो four two two times four and two five times ten, तो मल्टीप्लाइड विथ फाइव आएगा, ठीक है। इसको फाइव से मल्टीप्लाई कर लेंगे तो five one times, five eight times forty, four carry, five into six is thirty, thirty four, three carry, तो यहाँ पे ये आ गया eight, eight four zero five by two, और ये आएगा two four times eight, two two times four, two two times four point five rupees. ये अमाउंट रिटर्न होगा। डन। अभी Compound Interest कितना आया, तो ये आया amount minus principal, that means four thousand two hundred and two point five, clear, minus four thousand, चार हजार रुपये प्रिंसिपल लिया था, तो यहाँ पे जो सी आई कैलकुलेट होकर आया है वो आया है आपका two hundred and two point five rupees. इसको भी मैं एक बॉक्स में डाल देता हूँ। चलिए बॉक्स यहाँ पर हम इसको बॉक्स में डाल देते हैं। अब आप देखिएगा यहाँ पे आपको एक चीज नोटिस करने को मिलेगी। आपसे पूछा था कि इसने कितना, ए ने कितना प्रॉफिट कमाया, profit earned by A, profit earned by A, A ने कितना प्रॉफिट कमाया, तो ए ने बी को कितना वापस रिटर्न किया है, ठीक है, तो ए ने जो बी को रिटर्न किया है वो किया है चार हजार दो सौ। देखिएगा फोर थाउजेंड टू हंड्रेड बी को दिया, ठीक है, और मिला कितना, तो मिला है उसको, यहां पे अगर मैं देखूं मिला ज्यादा है, मिला कितना है, उसको मिला है four thousand two hundred, four thousand two hundred two point five minus four thousand two hundred, that means rupees two rupees fifty पैसा ये इसने एक्स्ट्रा कमाया, ये इसका प्रॉफिट निकल के आया है। डन। तो प्रॉफिट कितना अर्न हुआ, प्रॉफिट अर्न हुआ है सिर्फ दो रुपये पचास पैसे का, ठीक है, तो दो रुपये पचास पैसे का प्रॉफिट अर्न हुआ है किसको, ए को, क्लियर, छह महीने के बाद। तो ये था क्वेश्चन करने का तरीका। चार क्वेश्चन हो गए हैं यहां पर, मूव करते हैं फिफ्थ क्वेश्चन की तरफ। फिफ्थ क्वेश्चन क्या कह रहा है, फिफ्थ क्वेश्चन कह रहा है Q and R borrowed rupees twenty six thousand and twenty five thousand. तो क्यू बोरोड कितना दिया है पहले लिख लेते हैं, Q borrowed rupees twenty six thousand, clear, and Q के बाद हमें दिया है आर, तो आर बोरोड, आर बोरोड कितना, आर बोरोड रुपीस twenty five thousand, पच्चीस हजार रुपये आर ने बोरो किए, क्लियर। तो क्यू ने बोरो किया, आर ने बोरो किया। For a period of two years, time कितना है, तो टाइम है आपका दो साल, टू इयर्स।
दोनों ने दो दो साल के लिए पैसा लिया है। Q paid simple interest at the rate of two percent, तो Q paid simple interest at the rate at the rate at the rate of 2% clear per annum, whereas R paid compound interest at the same rate compounded annually. किसने ज्यादा इंटरेस्ट पे किया और कितना ज्यादा पे किया, तो ये आपका सवाल है। चलिए इसको कैसे करना है इसको समझना। आर पेड यहां लिख लेते हैं, R paid compound interest at the rate of two percent, same rate है, at the rate of two percent per annum, ये भी पर एनम है वो भी पर एनम है। चलिए तो ये था हमारा गिवन डाटा, किसने ज़्यादा इंटरेस्ट पे किया है इसको हम अब हम देख रहे हैं। देखिए क्यू ने जो बोरो किया है वो एक प्रिंसिपल होगा, तो मैं बोलता हूँ ये है आपका प्रिंसिपल P1, इसको हम बोलते हैं प्रिंसिपल P1 और ये आपका हो जाएगा प्रिंसिपल 2, ठीक है। तो आर के लिए हमने P2 ले लिया। टाइम दोनों का सेम है, रेट ऑफ इंटरेस्ट दोनों का सेम है, तो पहले हम simple interest निकाल लेते हैं। simple interest का फॉर्मूला होता है profit multiplied with rate multiplied with time upon hundred, clear. अब यहाँ पे इस केस में प्रॉफिट मतलब सॉरी आपका जो प्रिंसिपल रहेगा वो फर्स्ट, तो Q ने जो था वो SI पे किया है, तो Q ने SI पे किया है, इसलिए हमने प्रिंसिपल वन P1 छब्बीस हजार को हम यहाँ पे लिख रहे हैं ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड, दो परसेंट के हिसाब से। टाइम जो था इनका वो था आपका दो साल अगेन अपॉन हंड्रेड, क्लियर। और ये दो जीरो से दो जीरो हो गए, और यहाँ पे four zero times four six times is twenty four two four two times is eight nine और टेन, मतलब एक हज़ार चालीस रुपये जो है वो simple interest पे किया है। किसने पे किया है ये simple interest? तो ये simple interest पे किया है क्यू ने। इस केस में हम यहाँ पे लिख देते हैं क्यू का, ये रहा पूरा केस, simple interest एक हज़ार चालीस रुपये का पे हुआ है। किसने ज़्यादा इंटरेस्ट पे किया, यही बात हमारी चल रही है। अब अगर मैं सेकंड केस की बात करूं तो यहाँ पे मैं यूज कर लेता हूं व्हाइट पेन का, और यहाँ पे हम सबसे पहले कैलकुलेट करते हैं amount principal one plus R upon hundred whole raise to the power of T, clear. इस केस में अगर मैं कैलकुलेशन करता हूं तो यहाँ पे सबसे पहले तो हमारा अमाउंट कैलकुलेट होकर आएगा, और अमाउंट हमारा होगा प्रिंसिपल, प्रिंसिपल था twenty five thousand, twenty five thousand one plus R upon hundred मतलब टू अपॉन हंड्रेड और whole raise to the power of two, क्योंकि दोनों केस में जो टाइम पीरियड है वो हमारा सेम है और दोनों केस में रेट ऑफ इंटरेस्ट भी हमारा सेम है, क्लियर। चलिए अगर इसको हम सॉल्व करते हैं तो यहाँ पे हमारे अमाउंट की वैल्यू आएगी twenty five thousand मल्टीप्लाइड विथ, और two one times is two, two five times is ten, fifty, तो यहाँ पे वन बाय फिफ्टी आएगा, one plus one by fifty that means fifty one by fifty, तो फिफ्टी वन बाय फिफ्टी दो बार आ जाएगा, fifty one by fifty, fifty one by fifty. Clear है? अब यहाँ पे फाइव इंटू फाइव होता है ट्वेंटी फाइव, तो दो जीरो से ये दो जीरो गए, and five into five twenty five, तो यहाँ पे आएगा ये टेन, और फिफ्टी वन का स्क्वायर, तो फिफ्टी वन का स्क्वायर ये हमारा यहाँ पे अमाउंट आएगा इस केस में। तो हमारा अमाउंट कितना आया, तो fifty one multiplied with fifty one will give you five one times is five and five five times is twenty five, तो ये आएगा वन, टेन टेन का zero carry one, two six zero one, तो यहाँ पे हमारा अमाउंट आ जाएगा टू सिक्स जीरो वन जीरो, मतलब छब्बीस हजार दस रुपये ये हमारा अमाउंट आया है। और हमें कैलकुलेट करना है सीआई, और सीआई कैलकुलेट करने के लिए आप क्या करते हैं, तो सीआई कैलकुलेट करने के लिए आप अमाउंट में से प्रिंसिपल को माइनस कर देते हैं। तो इस केस में जो सीआई निकल के आएगा छब्बीस हजार में से पच्चीस हजार हमारा माइनस हो जाएगा, मतलब एक हजार दस रुपये यहाँ पे हमने as a compound interest pay किया है। तो यहाँ पे simple interest हमने एक हज़ार चालीस रुपये पे किया है, compound interest हमने एक हज़ार दस रुपये पे किया है। कुल मिला के ये जो प्रिंसिपल था ये छब्बीस हज़ार था और ये जो प्रिंसिपल था ये पच्चीस हज़ार था। किस केस में हमने ज़्यादा इंटरेस्ट पे किया, तो हमने किसने पे किया है, कुल मिला के आर ने simple interest पे किया है। आर ने क्योंकि पच्चीस हज़ार बोरो किए थे, आर ने नहीं सॉरी क्यू ने ज़्यादा पे किया है एक हज़ार चालीस, तो हम कहेंगे यहाँ पे क्यू ने ज़्यादा इंटरेस्ट पे किया है, क्यू का प्रिंसिपल ज़्यादा था, ठीक है, और प्रिंसिपल ज़्यादा होने के कारण लग simple interest रहा था, लेकिन दो साल के हिसाब से जब छब्बीस हज़ार का कैलकुलेट होता है तो तीस रुपये का डिफरेंस आ रहा है एक हज़ार दस और एक हज़ार चालीस के अंदर। क्लियर है? तो यहाँ पे छब्बीस हज़ार दस में से पच्चीस हज़ार माइनस किए, इसलिए एक हज़ार दस रुपये आए हैं, तो ये इंटरेस्ट ज़्यादा आ रहा है। तो simple interest मतलब क्यू ने जो पेमेंट की है, यहाँ पे ये क्यू वाला जो केस आया है ये पेमेंट ज़्यादा हुई है, मतलब ये इंटरेस्ट ज़्यादा पे हुआ है, यही हमसे पूछा था, who paid more interest and by how much. Done. तो यहाँ पे आपने डीपीपी में टोटल सिक्स क्वेश्चंस देखे थे, पांच हमने कर लिए हैं सॉल्व। सिक्स क्वेश्चन की तरफ मूव कर रहे हैं। Varun started a business with an initial investment of rupees three lakh. Principal Varun ने कितना लगाया था? देखिएगा, बिजनेस स्टार्ट करने के लिए प्रिंसिपल कितना लगाया था, या हम ऐसा बोल लें प्रिंसिपल ना बोलते हुए हम बोल देते हैं उसने इन्वेस्टमेंट कितना किया था। तो उसका जो इन्वेस्टमेंट हुआ था नया बिजनेस स्टार्ट करने के लिए वो हुआ था रुपीज थ्री लाख।
तीन लाख रुपए उसने बिजनेस पे लगाए थे। In the first year he incurred a loss of three percent, उसको तीन लाख का तीन परसेंट लॉस हो गया। तो loss incurred, loss incurred is equals to three percent on investment, ये इन्वेस्टमेंट पे उसको लॉस हुआ। डन। तो so he invested the remaining amount in the bank. अब उसने क्या किया, जो तीन लाख रुपए लागत लगाई थी उसको टोटल तीन परसेंट का लॉस हुआ है। सबसे पहले तो तीन लाख का तीन परसेंट अगर हम कैलकुलेट करते हैं तो उसका लॉस निकल के हमें आ जाएगा, मतलब तीन लाख में उसने गवाया कितना है। तो यहाँ पे आप देखिएगा थ्री लाख उसने लगाए थे, ठीक है, और थ्री लाख में से अगर मैं माइनस करूं लॉस परसेंट को तो लॉस परसेंट हमारा आएगा तीन परसेंट ऑफ थ्री लाख। तो ये हमारी वैल्यू आ जाएगी minus three into three is nine और तीन जीरो, मतलब नौ हजार रुपये का उसको लॉस हुआ है। आउट ऑफ थ्री लाख उसने अपना पैसा निकाल लिया, ठीक है, तीन लाख उसने लगाया था उसमें से नौ हजार का लॉस हुआ, बाकी जो पूरा पैसा था, ठीक है, अब जो उसके पास बचा हुआ पैसा है रिमेनिंग अमाउंट जो उसने विड्रॉ किया है, तो मैं ऐसा बोल रहा हूं withdrawal amount, withdrawal amount, withdrawal, withdrawal investment, उसने अपना इन्वेस्टमेंट जो किया था उसको विड्रॉ कर लिया। कितना विड्रॉ हो गया, तो यहाँ पे हम देख रहे हैं टोटल उसने दस में से नौ गए एक और नौ, two lakh ninety one thousand उसने विड्रॉ कर लिए अपने बिजनेस में से। तो उसने तीन लाख बिजनेस पे लगाए थे, बिजनेस में तीन परसेंट का घाटा हुआ, उसने हमने पहले तीन लाख में से तीन परसेंट को माइनस किया, ठीक है, तो नौ हजार रुपये माइनस होंगे, two lakh ninety one thousand ये हमारा विड्रॉवल इन्वेस्टमेंट आएगा। उसने इस इन्वेस्टमेंट को जो विड्रॉ किया था उसने इसको प्रिंसिपल समझते हुए बैंक में इन्वेस्ट कर दिया। तो अब फाइनली जो हमें सॉल्व करना है वो हमें प्रिंसिपल लेके चलना है rupees two lakh ninety one thousand rupees को। ये चीज आपको बहुत अच्छे से समझनी पड़ेगी कि अब हमारे पास जो प्रिंसिपल है वो टू लाख नाइन्टी वन थाउजेंड है जो उसने बैंक में इन्वेस्ट कर दिया और invested at the remaining amount in the bank at four percent per annum. अब यहां पे देखिएगा चार परसेंट पर एनम के हिसाब से उसने इन्वेस्ट कर दिया फॉर द सेकेंड ईयर, तो रेट उसको बैंक से मिल रहा था चार परसेंट का, फोर परसेंट पर एनम के हिसाब से, ठीक है, and five percent per annum for the third year. फिर उसने अगेन वो जो पैसा उसको मिला होगा उसने उस पैसे को पांच परसेंट के हिसाब से, तो ये था for first year, for first year एंड एक और रेट उसको मिला पाँच percent per annum for second year. अब देखिए वहां पे तो वर्ड लिखा था थर्ड ईयर और फोर्थ ईयर, तो हम उन शब्दों को अभी नहीं मान रहे, ठीक है। रीजन क्योंकि उसने जो बिजनेस चालू किया था वो पहले साल में उसने लॉस खा लिया, अब उसने जो पैसा निकाला है वो two lakh ninety one thousand है जो उसने इन्वेस्ट किया, वहां पे सेकेंड ईयर लिखा है, हम उस सेकेंड ईयर को फर्स्ट ईयर मान के चल रहे हैं कि अब उसको पैसा मिलेगा, उसने पहले गवाया है, तो गवाने वाला अमाउंट हमने निकाल लिया था। ये जो उसने गवाया है यही हमारा प्रिंसिपल हमने लेके अब आगे हम वर्कआउट कर रहे हैं। क्लियर है ये चीज? चलिए, for the third year under compound interest compounded annually find the amount. अब आप बताइए उसके पास फाइनल अमाउंट सेकेंड ईयर के बाद कितना होगा। तो फर्स्ट ईयर की कहानी यहां थी जो उसने बिजनेस चालू किया था, फिर सेकेंड और थर्ड ईयर, तो थर्ड ईयर के बाद आपको अमाउंट बताना है जिसको मैंने यहाँ पे फर्स्ट और सेकेंड लिया है। क्लियर, कोई कंफ्यूजन ना हो इसलिए। तो हम देखो अलग अलग, देखो अमाउंट कैलकुलेट करने के लिए हम जो फॉर्मूला यूज करते हैं वो होता है principal one plus R upon hundred whole raise to the power of T. ये फॉर्मूला हम तब यूज करते हैं जब वर्ड लिखा हो कंपाउंडेड एनुअली, ठीक है। अगर कंपाउंडेड हाफ ईयरली होता तो केस अलग हो जाता, कंपाउंडेड क्वार्टरली होता तो केस अलग हो जाता। डन। तो यहाँ पे अमाउंट आया है, इस अमाउंट के फॉर्मूले को देखिए, फर्स्ट ईयर अमाउंट फ्रॉम, हम ऐसा बोल देते हैं amount from first year of investment, first year के बाद कितना अमाउंट आएगा। तो हमने two lakh ninety one thousand bank को दिए थे, जिसमें से वन प्लस फोर परसेंट के हिसाब से बैंक हमें एक साल के बाद रिटर्न करेगी। कितना रिटर्न करना चाहिए, तो ये हमारा आ जाएगा सिंपल सा। तो two into two four, two into five is ten, फिर टू वन टाइम्स और फिर टू ट्वेंटी फाइव टाइम्स, तो वन बाई ट्वेंटी फाइव आएगा। कुल मिला के four two times eight and five times twenty होता है, तो यहाँ पे वन बाई ट्वेंटी फाइव आएगा, that means twenty six by twenty five आएगा। तो two nine one triple zero multiplied with, तो यहाँ पे एक छोटी सी गलती हुई है, इसको करेक्ट कर लेते हैं। यहाँ पे फिगर गलत लिख दिया था, two nine one triple zero, two lakh ninety one thousand multiplied with one by twenty five, तो one plus one by twenty five will give you twenty six by twenty five. Clear है?
ये रहा। और यहाँ पे ये वैल्यू आ जाएगी आपकी 25, 5 5 टाइम्स 25, और ये पूरा हमने कट किया तो 5 5 टाइम्स 25 और 9 में से 5 गए तो यहाँ पे आपका आएगा कितना, 4, 41, 5 8 टाइम्स 40 बचा 10, 5 2 टाइम्स इज 10 और 2 0। क्लियर? अगेन 5 से ये डिडक्ट होगी पूरी वैल्यू, तो 5 1 टाइम्स 5, 5 1 टाइम्स 5, 5 6 टाइम्स 30 और 5 4 टाइम्स 20, 0 मल्टीप्लाइड विथ 26। ये पहले साल के बाद अमाउंट रिटर्न होगा। क्लियर है? चलिए एक ब्लैंक शीट ले लेते हैं। तो यहाँ पे amount got from bank, from bank in second year, in second year, तो कितना अमाउंट हमारे पास रिटर्न आएगा? ये अमाउंट हमारे पास रिटर्न आएगा 11640, 11640 मल्टीप्लाइड विथ, मल्टीप्लाइड विथ 26। क्लियर है? इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो 1164 मल्टीप्लाइड विथ 26, 6 into 4 is 24, 36, 38, 3, 9, 6 1 times 6 cross 2 into 4 is 8, 2 into 6 is 12, 12 का 2 कैरी 1, 3, 2 1 टाइम्स इज 2, ये 4, 8 प्लस 8 16, 16 का 6 कैरी 1, 10, 11 12, 12 का 2 कैरी 1, 7, 7 और 3 10, 10 का 0 कैरी 1, तो ये हो जाएगा 30,264। यहाँ पे ये आ जाएगा रुपीज 30,264। उसने 30,264 और देखो एक जीरो और था, उसने टोटल बैंक को दिया था two lakh ninety one thousand, two lakh ninety one thousand. उसको रिटर्न में मिला अगले साल तीन लाख दो हजार छह सौ चालीस, three lakh two thousand six hundred forty rupees उसको सेकेंड ईयर में मिले। अब यही चीज थर्ड ईयर के लिए प्रिंसिपल हो जाएगी। Therefore he invested, he invested rupees three lakh two thousand six hundred forty for third year, for third year उसने ये इन्वेस्ट कर दिया इतना थर्ड ईयर के लिए। तो थर्ड ईयर के लिए इन्वेस्ट किया at the rate of 5% compounded annually, compounded annually. ये चीज हमें क्वेश्चन में बोली है। देखिएगा यहां से जो अमाउंट मिलेगा वो होगा प्रिंसिपल three lakh two thousand six hundred forty One plus R upon hundred मतलब five percent whole raise to the power of one. Clear? और ये हो जाएगा हमारा three lakh two thousand six hundred forty multiplied with five one times five two times, तो one plus one by twenty, ये हो जाएगा ट्वेंटी वन बाई ट्वेंटी। और जीरो से ये जीरो कटा, टू से यहाँ पे ये पूरी वैल्यू कटी, तो यहाँ पे two one times two, two five times ten, two one times two, two three times six, two two times four multiplied with twenty one, ये हमारा रेट बचेगा। क्लियर है? तो फाइनली उसको अमाउंट क्या मिला ये हमें बताना है। तो उसको अमाउंट क्या मिला है वो आप यहाँ कैलकुलेट कर लीजिए। उसको जो अमाउंट मिला है तीन साल के बाद, वो अमाउंट मिला है उसको 21 को जब मैं यहाँ पे मल्टीप्लाई करूंगा तो 15 और 13 और 2, इसमें हमें मल्टीप्लाई करना है 21 को, तो ये आ जाएगा one five one three two cross two into two four, two into three is six, two one times is two, two five times is ten and this is three, two seven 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 one three, मतलब इधर देखिएगा three one triple seven two, तीन लाख सत्रह हजार सात सौ बहत्तर रुपये ये उसका अमाउंट अब उसको रिटर्न मिला। ठीक है, तीन साल के बाद। पहले साल तो उसने बिजनेस किया था, लॉस हुआ, बाकी दो साल उसने बैंक में डिपॉजिट कर दिए। तो देखिएगा तीन साल के बाद तीन लाख रुपए वो बिजनेस में लेकर आया था, तीन साल के बाद उसके पास अमाउंट कितना होगा, फाइंड द अमाउंट, तो उसके पास अमाउंट होगा ये वाला। ठीक है, तो ये मेरा आंसर है। पूरी उम्मीद करता हूं आपको यहां तक ये छह क्वेश्चन इस डीपीपी में बहुत अच्छे से समझ आ गए होंगे। इसके बाद आप प्रैक्टिस शीट लगाना मत भूलिएगा, एक थ्योरी लेक्चर और है ग्रोथ एंड डिप्रिसिएशन रिलेटेड, उस वीडियो को भी देखना मत भूलिएगा। क्लियर है? तो प्रैक्टिस शीट्स है, नंबर ऑफ प्रैक्टिस शीट्स हैं, आप प्रैक्टिस शीट्स को सॉल्व करिए, उनका सॉल्यूशन वीडियो वॉच करिए। अब सर ये सब कुछ हम आसान तरीके से कैसे देख सकते हैं? तो भाई सबसे ईजी वे है, आप आइए गूगल राजा के पास, टाइप करिए magnetbrains डॉट कॉम, आप आ जाएंगे हमारी वेबसाइट पे। तो वेबसाइट पे एक अरेंज मैनर में वीडियोस देखना बहुत आसान है, आप अरेंज मैनर में सारी वीडियोस देख सकते हैं, वो भी हंड्रेड परसेंट फ्री एजुकेशन। किसी तरह का कोई कूपन कोड आपको अप्लाई नहीं करना है, किसी भी तरह की आपको कोई सब्सक्रिप्शन फीस यहाँ पे पे नहीं करनी है। क्लियर? कहीं पे भी hundred percent free education Magnet Brains के सिर्फ द्वारा आपको यहाँ पे प्रोवाइड हो रहा है।
सारी बेस्ट एजुकेशन, सारा बेस्ट क्वालिटी कंटेंट आपको सिर्फ magnet brains के प्लेटफॉर्म पे मिलता है। तो बने रहिए magnet brains के प्लेटफॉर्म पे। आप हमें फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम के थ्रू, फेसबुक के थ्रू, टेलीग्राम के थ्रू। ये सारे तरीके हैं जिससे आप हमें फॉलो कर सकते हैं। और अगर आप यूट्यूब चैनल वॉच कर रहे हैं तो शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। वीडियो को लाइक जरूर करिएगा सो that teacher motivate होते हैं। और यहाँ पे तैयारी कराई जा रही है कंप्लीट एग्जाम्स की, सिर्फ आईआईटी JEE Foundation के सिवा भी यहाँ पे जैसे लॉ का एग्जाम होता है, बैंक का एग्जाम होता है, यूपीएससी का एग्जाम होता है, आप इन एग्जाम्स के बारे में भी अपने घर में, अपने रिलेटिव्स में इन चीज़ों को शेयर कर सकते हैं सो that सब तक हंड्रेड परसेंट फ्री एजुकेशन पहुँच पाए। क्लियर? चलिए मिलते हैं प्रैक्टिस शीट्स में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। Bye and take care.